बुढिया तुने बहुत माला जपली अब ये माला तू नहीं मैं जपूंगी समझी अगर नहीं समझी तो मैं तुझे समझाती हूँ देख तुने इस गर में बहुत राज कर लिया अब तेरा इस गर से जाने का टाइम आ गया है मा ओ मा जड़ा पानी लेके आना तो बोज़ोर की प्यास लगी है आप आगई जी आज आप कुछ जल्दी ही आगे खेट से क्या बात है जिनाब अरे घुलाबो मेरे सर में बहुत तेज दर्द हो रहा था इसलिए मैं जल्दी कर आ गया क्या बत मा दिखाईने दे रही का गई हुई है तुम्हारी माता जी गई है व्रिद्धाश्रम देखने मेरे भाई के साथ मा व्रिद्धाश्रम देखने गई है क्यों मैंने भीजय जी उन्हें कल से वो वहीं पर रहेंगी मैंने उन्हें कहा कि आप खुद जाके व्रिद्धाश्रम देखाई अगर आपको पसंद आये तो ठीक है वरना दूसरा देख लेंगे आरे गुलाबो तुम्हारा दिमाग खराब हो गया जया मेरी मा और व्रिद्धाश्रम में रहेगी क्या चिला क्यों रहो और ना नीची आवाज में बात करो तुम्हें पता है ना कि मुझे उची आवाज बिलकुल भी पसंद नहीं है और रही तुम्हारी मा की बात तो अगर कां से लेखे आंगी गुलाबो स्व तुम्हें पता है ना मैं मेरी मा के पगेर नहीं रह सकता और मेरी माँ भी दिले रह सकती अब आध़ डाल लो जी यह तुम्हारे लिए भी ठीक रहेगा और तुम्हारी मां के लिए भी और हाँ, अब जाके न मोनो को टूशन से ले आओ, काफी देर होगी है, क्योंकि मुझे ब्यूटी पार्लर जाना है, आज मुझे न मेरे सहीलियो के साथ शाम को पार्टियो में जाना है अरे मेरे मुझे क्या देख रहे हो, बहरे हो गयो, सुना ही ने दे रहा, जा मोनो को ले कि आओ, टूशन से एक किलास पानी ला दीजे, प्लीज, बहुच ओर की प्यास लगी है आप मोनो को टूशन से ले आए क्या, कहीं दिखाई नहीं दे रहा, भार खेलने गया है क्या नहीं, मैं उसे छोड़ आया हूँ छोड़ आई, कहां छोड़ आई जी अनाथाश्रम में छोड़ आया अनाथाश्रम, यह आप क्या बोल रहे हो मैं सही बोल रहा हूँ, और तो मुझे चिला के बात मत कर मुझे भी उन्ची आवाज सुनना पसंद नहीं है मैं सच कह रहा हूँ, मोनो को मैं अनाथाश्रम छोड़ आया हूँ मैं आपके हाथ चोड़ती हूँ जी मेरे बेटे मोनो को आप ले आईए वापस वहाँ से मैं उसके बिना नहीं रह सकती क्या का तो मोनो के बिना रह नहीं सकती कभी तूने सोचा है मैं मेरी मा के बिना कैसे रह पाऊंगा जब बात तेरे बेटे की आई तो रोने लगी और मेरे माँ के बारे में ये नहीं सोचा कि वो अपने बेटे के बिना कैसे रह पाएगी मैं आपके पैर पकड़ते हूँ जि मुझे माफ़ करती जिये मुझे से बहुत बड़ी गलती होगी जो मैंने एक माँ को उसके बेटे से अलग करती जिया प्लीज आप उनको वापिस ले आईए जी मुझे माफ़ करती जिये माँ भी मांगनी है तो तू उस माँ से मांग जिसके जिगर के टुकड़े को तूने उससे अलग कर दिया तो उस बेटे को छीर नहीं थी उससे अरे तुझे तो उसकी सेवा करनी चाहिए थी और तूसे अनाजा सरम चोड़ाई और सुन मैं इतना निर्दे ही नहीं हूँ जो एक बेटे को उसकी मां से जुदा कर दूँ जा लेया मौनू को काकी के गर बेठा है मुझे माफ कर दो जी मुझे अपनी गल्ती का हसास हो गया लेकिन सबसे पहले है न हम दोने विर्दाश्रम चलते है मैं माताजे से पैर पकड़ के माफ ही मांगूगी और हम दोने मिल खेना उन्हें इस गर में वापिस लेके आएंगे जी चले चलो मेरी प्यारी बेहनों मैं आप सबसे हाथ जोड़ कर यहीं प्रात्मा करती हूं कि आप अपनी सास को सास नहीं बलकि मा समझे और जो गल्ती इस वीडियो में मैंने की है वो गल्तिया भूल कर भी ना करे